अर्जुन कपूर अपने प्रोफेशनल और पर्सनल लाइफ को लिकर काफी चर्चा बटोरते हुए देखे जाते हैं जहां एक और अर्जुन कपूर लाइम लाइट में बनी रहते हैं अपनी लव लाइफ के चलते वहीं दूसरी ही तरफ अर्जुन कपूर अपने परिवार के सदस्यों के साथ रिस्तों को लेकर भी चर्चा बटोरते हुए देखे जाते हैं अक्सर अपने इंट्रिव्यूज में अरजुन कपूर अपने भाई बहन के साथ रिस्तों को लेकर बातचीत करते हुए नसर आते हैं हाल ही में अरजुन कपूर ने अपने दिल की बात शेयर की है अपनी कजिन सिस्टर शनाया कपूर को लेकर जहाँ पॉपुलर स्टार किट्स में शनाया कपूर का नाम भी शामिल है हम बात कर रहे हैं यहां पर बॉलिवोड एक्टर्स संजी कपूर और महीत कपूर की बेटी शनाया कपूर के बारे में शनाया जो जल्द ही फिल्म इंडस्टी में डेब्यू करने वाली है शनाया फिल्मेकर करन जोहर के धर्मा प्रोडक्शन के साथ बॉलिवोर्ड इंडस्टी में कदम रखने के लिए तैयार हो चुकी है खबरों की माने तो सामने आया है कि शनाया की पहली फिल्म शशांग खैतान के निर्देशन में होगी और लक्षे, लालवानी और गुर्फत है पीरजादा के साथ देखा जाएगा शनाया को ऐसे में देखा जाए तो शनाया को लेकर पूरा कपूर परिवार ही काफी एकसाइटेड है वही हाल ही में अरजुन कपूर से इंट्रव्यू में शनाया कपूर को लेकर कई सवाल पूछे गए हैं और उन्ही में से एक सवाल ये भी पूछा गया है कि अरजुन कपूर क्या शनाया को को टिप्स देते हैं शनाया को गाइट करते हैं कि क्या उनका कोई प्लान है अपनी क परेजिन सिस्टर शनाया के लिए जहाँ दोस्तों अर्जुन ने बेहत अलग अन्दाज में जवाब दिया है अर्जुन ने स्थापटोर पर इनगार कर दिया हैं अर्जुन कपूल ने यह बताया है कि प्रतेक व्यक्ति की अपनी जरूनी होती है और उसे अपनी पसंद खुद करनी चाहिए अर्जुन कहते हैं कि शनाया अच्छे हाथों में है और ने हमेशा अपने और अपने परिवार का सपोर्ट मिला है अर्जुन चाहते हैं कि वह अच्छा करें और अपनी शुरुआत से पहले अपनी पसंद बनाए मुझे यकीन है कि जाने अंजाने बातचीत में मैं उनको गाइट कर सकता हूँ और अगर वह मुझ से कोई सवाल पूछती है लेकिन मेरा इरादा उन्हें राय बनाने वाले विचार देने का नहीं है इस तरह से अरजुन कपूर ने अपनी कजिन सिस्टर शनाया के करियर को लेकर ये बातचीत की जहां एक ओर फिल्म इंडोस्टी में अभी शनाया ने कदम नहीं रखा है वहीं दूसरी ही तरफ देखा जाए तो उनके कदम रखने से पहले उनके करियर को लेकर चरचाएं जोर शोरों से हो रही है आप क्या कहते हैं शनाया कपूर और अर्जन कपूर के बारे में यह आप बता सकते हैं कॉमेंट सेक्शन में तब तक के लिए आप देखते रहें नेक्स्ट नाइन न्यूस